हए वग दोस्तों आज हम इस वीडियो में बात करने वाली है कि बीस्फ ट्रेट्समेंट में क्या काम करना पड़ता है बीस्फ ट्रेट्समेन का जौब प्रिफाईल दोस्तों काफी बार हमने आप लोगों को बताया है कि बैसे बार कोई नई भरतियां आई बच्चे सलेक्ट हुए लेकिन इसमें से कुछ बच्चे जॉब छोड़ देती हैं क्यों जॉब छोड़ देते हैं यह से प्रेट्समें भर्सेज एससी जीडी कौन बेहतर पोस्ट है आज इस वीडियो में हम आप लोगों के लिए बात करने वाले हैं क्योंकि ब्यासे प्रेट्समेंट में भरती का जिसका फाइनल लिस्ट आने बाला है इस अठासी कोष्ट के जॉब कर रहे हैं में प्रेट्समेंट में उन्हें क्या काम करना परता यह kब रूट्व एक काम करना परता है बेसे ट्रेट्समेन में ट्रेणिंग होती है या नहीं सत्तर सठासी पोस्ट का जो अभी हुआ है तो क्या सेलरी डूटी क्या काम करना पड़ता है यह सारी चीजे हम आप लोगों को इस वीडियो में बताने बाले हैं तो चलिए बढ़ते हैं आगे है और सबसे पहले दोस्तों हम लोग जानते हैं कि भाई बिएच यस व ट्रेट्समेन और यह हो गया स्सीजीडी आ का देखतनी जीडी में आप विएसेफ में जाये CRPF में जाएए, CISF में जाएए, ITBP में जाएए, Assam Raffles में जाएए, किसी भी पोस्ट में जाएए आप SSC GD के थुरी आपका काम है केबल duty किसीज का तो आपका मतलब GD जिसे हम बोला जाता है जेनरल ड्यूटी समान ने, समझ के दोस्तों आप लोगों को केबल, यदि आप BSF है तो भारत पाकिस्तान के बॉर्डर पर जाना है, CRPF है तो नक्सली छेतरी इलाकों में आपकी कर्च ऑप्रेशन करना है, CISF है तो आपको इंडरेस्ट्री लेरी आपको सिक्रोटी गार्ड है उन सबों का खत्म करना है, समझ के यदि आप SSB है तो आपको भारत और नेपाल भुटान बॉर्डर पर बंगलादेश बॉर्डर पर आपको ड्यूटी करना है, केबल बॉर्डर इसको बोला जाता है जेनरल ड्यूटी, इसमें आपको कुछ नहीं करना है, समझ के केबल आपको जेनरल ड्यूटी करना है, कहीं पर चुनाओ हुआ, तो आप इसमें से CISF तो कोई भी चुनाओ कंडक्ट करवाती नहीं, ITBP कोई भी चुनाओ कंडक्ट करवाती नहीं, चुनाओ कंडक्ट करवाती है, तो SSB, Assam Rifle, CRPF और BSF, समझ के तो यह जो एक, दो और यह त इन चार पोश्ट है, यह चुनाओ कंडक्ट करवाती है, चाहे बारत के किसी भी राज्य में हो, तो नक्सली छेत्र में जैदा BSF, CRPF और Assam Rifle को भेजा जाता है, समझ गए, तो इस परकार से आप लोगों के SSCGD में काम करना परता है, रही बात BSF ट्रेट्समेंड को लेक है, वाटर केरियर में डालते हैं, वासर में में डालते हैं, सफाई वाला में डालते हैं, पारवर में डालते हैं, टेलर में डालते हैं, आप लोगों काम क्या है, जो कुक वाले है, वो खाना पकाएगा, जो वासर जो वाटर केरियर वाले हैं, वो सबजी काटेगा, आटा गुथेगा जो वासर मेन है उनका काम क्या है कपरा धुलाई करना मतलब धोबी का काम जो सफाई वाला है उनका काम क्या है क्यम्प में जारू लगाना ओफिस में जारू लगाना ट्रेनिंग सेंटर में दिया आपका ड्यूटी दिया गया तो ट्रेनिंग सेंटर को सफाई करन प्रेंप के अन्दर जो रोड़ होते हैं जो गार्डेन होते हैं लोफिस होते है 我न की साफ़ाई करना बारबार का मतलब क्या जो भी ट्रेंग में गए या आप कहीं भी सेंटर पर हो तो जवानों को बाल कटिंग करना दाढ़ू cannot भी मोची काम क्या होता है यहां पर मोची काम होता है कि चुटों की सफाय करना जूतों को पॉलिस करना चम्रे की कटाई करना तो इस परकार के काम आपको बीएसेफ ट्रेट्समेंड में कराया जाता है जो आप जो आप से ट्रेड टेस्ट के समय जो सवाल पूछा जाता है जो काम करवाया जाता है वही आपको ट्रेणिंग सेंटर के अंदर भी करना होता है और जहां मिलता है राइफल आपको राइफल नहीं मिलेगा ना आपको राइफल की ट्रेनिंग दी जाएगी समझ कि जिस तरह से एससीजीड वाले राइफल को एसेंबल कर लेते हैं फायर करना जानना सारी चीजे यह आपको मैगजीन भरना यह सारी चीजे आपको नहीं सिखाई जाए समझगे अभी जो सक्ताइट 88 पोस्ट का जो हुआ है दोस्तों जो 2022 की भरती है यह से प्रेट्समेंट में उसमें काफी बच्चे तो ट्रेणिंग सेंटर पर गए नहीं जो गए एससी जीडी का जैसे ही रिजल्ट आया तो अब यह से प्रेट्समेंट की जॉब फोरकर एससी जीडी में चले गए यह से प्रेट्समेंट का अभी पद काफी खाली रह गया तो हमने आप लोगों सुरू में बताया था कि क्यों अभिहार्थी जॉब छोड़ते तो जॉब इसलिए चोड़ती है कि बीस एफ ट्रेट्समेंट में उनको एक कमरे में काम करना होता है एक ज करते रहें चीप्ट हुआ अपना सीप्ट है समझके बस अरॉख ह minesते जो अंदर में केंटीन है केंटीन में अपना काम कीजिए अपना वर्क कीजिए नौ प्रोब्लम ना आपको बोडर पर जाना है नो आपको नक्सली अरिया में जाना है न कोई सर्च ओपरेशन में जाना है कहीं नहीं जाना है आप जिस पोस्ट में हो उस पोस्ट का काम आप करते रहिए समझगे एक चीज जान लिजे दोस्तों कि बीसेफ ट्रेट्समेंन जो जौब है यह 24 गुनिये साथ यह नहीं कि आप घंटा ड्यूटी करो 9 घंटा ड्यूटी करो ऐसा नहीं है यदि काम है तो आप लगातार तीन घंटा चाट घंटा काम करो नहीं काम है तो बैठे रखो पकाएगा नहीं हर समय तो खाना पकाएगा नहीं जब मौर्निंग हो गया मौर्निंग हो गया दोपहर हो गया और रात हो गया इन तीन टैम उनको खाना पकाना है पस आराम से जो कपड़ा सीने वाला है वो हर समय तो कपड़ा सीता रहेगा नहीं जो सफाई वाला है वो कब यही हमें दो टैन्म लगेगा एक मौर्णिंग में एक इभनिंग में वो पुड़ा दिन तो जारू लगाएगा नहीं तो यही काम है जी डी में आपको ओल घंटा जितना घंटा आपका दिया उतना घंटा को डुटी करना पड़ेगा लेकि ट्रेट्समेंट में यह है कि शौ के पद में जाते हो तो आप Bsf ट्रेड्समे तो आप there's a story me imagine perspective में तो आप वहां से आगे की भी पढ़ाई कर सकते हो अच्छे तरिके से समझें आगे की भी पढ़ाी कर सकते हो कर सकते हो लेकिन ज़िडी में जा आगे की पठाए करने का कोई मौकान नहीं मिलता है जो अभारती है सेलक्टेड मेरा खुड का भाई है सेलेक्टेड पता है आज कहां तो जम्मू कस्मीर में आज कहां तो नंतनाग में पर्ष्कहां तो इस अर्या में मैं परसो कहां तुसरी हम आप अपना बोजह कहां तब तोला किलो तो वैसे कांधे पर लटका राता है तो इसलिए बेसे प्रेट्समेंट का जौब भी बहुत अच्छा है अब जिसको मन है अपना कर रहा है जिसको हो गया और स्सी जीडी में हो गया तो समझता है चलो रहफल जब काम है तो काम ने फिर आरा इसके बात करते हैं स्वीवधाएं की स्वीवधाएं जिस तरह से जीडी जमान को मिलता है वह सारी आपको मिलेगी समझ गये बढ़ करें तो दोस्तों बढ़े जो है खाकी बढ़े मिलती है समझ गये आप खाकी पैंट और वाइट टी-shirt पह सबकुछ हुआ है और उनका ट्रेनिंग भी नहीं हुआ कि तो ट्रेनिंग का इसमें कम चांस रहता है सीधा जब आपका ज्वाइनिंग होता है जब आपका ज्वाइनिंग होता है ज्वाइनिंग तो आप सीधा जाओगे ज्वाइनिंग होते ही आप एधी कुक में हो तो आपको अपने काम के चले जाना है काम करना है तो यही सारी चीजें हैं यदि आप जौब कीजिएगा तो आगे जो हमने आप लोगों को बताया वही सारी चीजें होने वाली है छुटी भी मिलेगी सब पाते रही है समझ के दोस्तों तो बहुत अच्छा जौब है कोई भी जौब खराब नहीं होता है अब हम पे निर्भर है कि हमको बीसे ट्रेश्मेंट का जौब करना है यह ससी जीडी का जौब करना है यह सब अच्छा है यहां तो लोग इतने बीसे प्रेश्मेंट के लग जाए इसलिए दोस्तों तयारी में लगे रहे हैं बहुत अच्छा है हमने आपको सरल भासा में समझा दिया कि क्या काम करना पड़ता है वीडियो अच्छा लगे तो स्टियर जरूर कीजेगा चैनल पर सब्सक्राइब जरूर कीजेगा मिलते किसी और नए वीडियो में ज्याहिंद वन्दे मात्रम बेस्ट अफ्लक्ट